नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। kashmir मुद्दे पर पीएम के साथ साढ़े तीन घंटे तक चली बैठक, आठ दलों के चौदह नेता हुए शामिल। नए आईटी नियमों पर मद्रास हाईकोर्ट ने केंद्र से जवाब मांगा। हमारी तीसरी खबर kashmir से, बिना वेतन के गुजारा करने को मजबूर आशा कर्मचारी। और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में 24 घंटों में चौवन हजार उनहत्तर नए मामले, 1321 मरीजों की मौत। बढ़ते हैं हमारे आज की मुख्य खबर पर। जम्मू kashmir के नेताओं के साथ आज प्रधानमंत्री की बैठक दिल्ली में तीन बजे से शुरू हुई, जो साढ़े तीन घंटे तक चली। इस बैठक में फारूक अब्दुल्ला, omar abdullah, mahbooba mufti सहित कुल आठ दलों के चौदह नेता मौजूद रहे। उम्मीद लगाई जा रही है कि इस बैठक से kashmir के हालात के लिए कुछ अहम निकल कर आएगा। आपको बता दें कि 5 अगस्त 2019 को kashmir से अनुच्छेद 370 और 35 ए हटने के बाद से यह पहली बार है जब kashmir के नेता प्रधानमंत्री से मिल रहे हैं। बैठक से पहले मीडिया से बात करते हुए omar abdullah ने कहा कि वह कोई एजेंडा लेकर बैठक में नहीं जा रहे। हालाँकि उन्होंने कहा कि वह चाहते हैं कि kashmir में चुनाव हो। पीएम मोदी की बैठक के बाद कांग्रेस के सीनियर नेता नेता गुलाम नबी आजाद ने कहा कि हमने चर्चा के दौरान बताया कि जिस तरह से स्टेट डिसॉल्व हुआ वो नहीं होना चाहिए था। चुने गए प्रतिनिधियों से पूछे बगैर ये किया गया, लेकिन सभी चीजें कहने के बाद हमने पांच बड़ी मांगें सरकार के सामने रखी। हमने मांग रखी कि स्टेटहुड जल्दी देना चाहिए। हमने ये भी मांग की कि kashmir के पंडितों को वापस लाएं और उनके पुनर्वास में मदद करें। राजनीति से जुड़े हुए लोग जो बंद हैं उन्हें छोड़ने की मांग की। हमने सरकार से कहा कि ये पूर्ण राज्य का दर्जा देने का माकूल वक्त है। विधानसभा चुनाव तत्काल हो, ये भी बात रखी। बैठक में शामिल हुए अल्फाज बुखारी ने कहा कि जम्मू kashmir के परिसीमन पर बात हुई। मद्रास हाई कोर्ट ने नए आईटी नियमों को चुनौती देने वाली तेरह मीडिया संगठनों और एक पत्रकार की याचिका पर नोटिस जारी किया है। बार एंड बेंच की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ जस्टिस संजीव बनर्जी और जस्टिस सेंथिल कुमार राममूर्ति की पीठ ने डिजिटल news पब्लिशर्स एसोसिएशन और पत्रकार मुकुंद पद्मनाभन की याचिका पर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया। इसके साथ ही संगीतकार टी एम कृष्णा की लंबित याचिका में भी इन नियमों को चुनौती दी गई है। हालाँकि याचिकाकर्ता के वकील ने कहा कि कृष्णा की दलील इन नियमों से जुड़ी हुई है, जो निजता के अधिकार का उल्लंघन है, जबकि ताजा याचिका आईटी नियमों के चुनिंदा नियमों से जुड़ी हुई है।
डिजिटल news पब्लिशर्स एसोसिएशन में ABP network private limited, Amar Ujala limited, DB Corp limited, Express network private limited, HT digital streams limited, IE online media services private limited, Jagran Prakashan limited, Lokmat media private limited, NDTV convergence limited, TV today network limited, the Malayala Manorama company private limited, Times internet limited और उषोदया इंटरप्राइजेस प्राइवेट लिमिटेड शामिल हैं। याचिकाकर्ताओं ने कहा है कि डिजिटल मीडिया को आईटी नियमों के तहत लाना गलत और मीडिया घरानों का मनमाना वर्गीकरण है, क्योंकि बिना उनसे चर्चा किए इन्हें लागू किया गया है और यह उनके कामकाज पर अनुचित प्रभाव डालेगा। kashmir में आशा कर्मियों की पहले से ही खराब हालत covid 19 महामारी की वजह से बदतर हो गई है। हैरान करने वाली बात यह है कि आशा कर्मियों को पिछले तीन साल से वेतन नहीं मिला है। kashmir से न्यूज़ क्लिक संवाददाता कामरान यूसुफ ने आशा कर्मियों के विरोध और उनकी तकलीफों के बारे में उनसे बात की। देखिए यह ग्राउंड रिपोर्ट।
पिछले पंद्रह साल से मैं एक आशा हूँ। पिछले दो साल से हमारे साथ ये हुआ कि ना हमारे इंसेंटिव्स आए और ना हमारे इश्यूज आए। इंसेंटिव्स हमें काम है, सिर्फ हम तनख्वाह नहीं लेते, हमें तनख्वाह नहीं देते हैं। हमें हम दस काम करते हैं और हमें दो हज़ार रुपये देते हैं। उनमें पहले देखते हैं कि ये दस काम हुए या ना हुए, अगर ना काम हुए तो पैसे कट जाते हैं, हमें पेमेंट नहीं मिलते हैं। हम ओनली इश्यूड इंसेंटिव्स पर काम करते हैं, ओनली इश्यूड्स हमें मिलते हैं। तो पिछले दो साल से वो भी बंद हुए हैं। हमने इतने बोला सी एम ओ साहब से, अपनी बी एम ओ मैम से, डायरेक्टर से, मिशन डायरेक्टर, लेकिन कोई टेस्ट से मस्त नहीं हुआ। हमें बेहद सफ़र करवाते हैं। आपने खुद देखा है कि कितनी मेहनत करनी पड़ती है, कितने कितना चलना पड़ता है इस धूप में, यहाँ आना पड़ता है इस फार फ्लंग एरिया में। यहाँ इतना डर है शेरों का, बालुओं का, कुछ मत पूछिए आप। हमें यहाँ तो पल्स पोलियो वैक्सीन वैक्सीनेशन भी करवानी होती है, हमें यहाँ कोविड वैक्सीन करवानी होती है। जो भी हेल्थ की फैसिलिटी है वो मुझे यहाँ लानी पड़ती है। इस फार फ्लंग एरिया में आप देख सकते हैं कि कितना काम हम करते हैं।
The grievances of ASHA workers have gone unheard despite them continuing to perform their duty at the front lines of the COVID-19 pandemic.
जब भी बोलते हैं जाओ तो निकलते हैं निकलते हैं, मगर दो साल से हमें कुछ नहीं मिला। कोविड वैक्सीन भी सब कुछ किया, मगर पैदल ही जाना पड़ता है। ना कोई मास्क मिलती है हमें, ना कोई ग्लव्स मिलता है। बस हम आशाओं बस सिर्फ काम करते हैं।
On June 12, scores of helpers under the Integrated Child Development Services Department held a protest demonstration on the streets of Srinagar's press colony, demanding salaries which have been pending for the last three years.
हमारी तीन साल उजरत रिलीज कर दी जाए और हमारे पोस्ट सैंक्शन कर दिए जाए। जिस तरह आम आम मुलाजमीन की बजट निकलती है, हमारी भी बने और हमें इस मामले का दोबारा हमारा हमें हमें सेक्रेटरीट में ये प्रॉब्लम नहीं होनी। हमारी फाइल कब से वहाँ पे बंद है, हम नहीं चाहते कि कर दी जाए, वरना हम सेक्रेटरीट के आगे आ, आगे का हमारा डरना होगा, वो सेक्रेटरीट के आगे होगा। बिल्कुल बिल्कुल कर लेंगे अपना हक कर लेंगे अपना हक।
आप उनके वेजेस देख लीजिए, वेजेस है नहीं। उनकी मांग क्या रही है आज तक कि भाई हमें वर्कर तस्लीम किया जाए। ये जो लेबर कॉन्फ्रेंसेस हुए हैं, उन्होंने तजवीज़ पेश की है, जो स्कीमों में काम करने वाले हैं, आंगनबाड़ी वर्कर्स, हेल्पर्स, सुपरवाइजर्स और इसके अलावा मिड डे मील वर्कर्स भी, आशा वर्कर्स भी, भाई उनको वर्कर तस्लीम करके उनके लिए मिनिमम वेजेस मुकर्रर होने चाहिए। मिनिमम वेजेस आज इंसेंटिव मिल रहा है आशा वर्कर को, कितना? कभी एक हज़ार, आज दो हज़ार, डेढ़ हज़ार, कभी हर महीने, कभी तीन महीने के बाद।
मैं जनरल सेक्रेटरी हूँ इन हेल्पर टू सुपरवाइजर एसोसिएशन की। जी मेरा नाम नुजहत है। हम यहाँ से एक साल हो गया हम यहाँ पे लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हमारी सैलरी बंद है, हमारी सैलरी बंद है। ऊपर से हम, हम चाहते हैं कि हमारी पोस्ट भी सैंक्शन हो जाए।
तो आशा वर्कर जिसको अपनी ज़िंदगी को संवारना है, बच्चों को पालना है, घर को चलाना है, ये तो दो हज़ार खैरात भी नहीं है, ये भीख भी नहीं है।
और आखिर में केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज गुरुवार यानी 24 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के चौवन हजार उनहत्तर नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में 1321 मरीजों की मौत हुई है, जिनमें सबसे ज्यादा यानी 508 मरीजों की मौत महाराष्ट्र में हुई। वहीं तमिलनाडु में एक सौ छाछठ, केरल में 150 और कर्नाटक में 123 मरीजों की मौत हुई। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित अड़सठ हजार आठ सौ पचासी मरीजों को ठीक किया गया है और कुल एक्टिव मामलों में 16,107 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ बयासी हजार सात सौ अठहत्तर हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख इक्यानवे हजार नौ सौ इक्यासी लोगों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की तीस करोड़ सोलह लाख छब्बीस हजार अट्ठाईस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से चौंसठ लाख नवासी हजार पाँच सौ निन्यानवे वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।